Elimination Reaction के अंदर अपने E1 Mechanism की बात कर ली थी अब अपन स्टार्ट कर रहे हैं E2 Mechanism E2 मतलब Elimination Reaction Bi-Molecular Reaction इसमें क्या होगा? Elimination हो नहीं है वैसे भी R, CH, CH2 एक Hydrogen अपन यहां लगा देते हैं और एक X अपनने यहां पर लगा देते हैं यह Hydrogen लगा रखा अपनने यह Hydrogen अब यहां पर हमारे को Reagent कैसा लेना है? तो वो Strong Base होना चाहिए देखो अगर Weak Base होगा तो उस Condition में हमारे को E1 Mechanism हो जाएगी और Strong Base होगा तो उस Condition में क्या होगा हमारा E2 Mechanism होगा और Product क्या मिलने वाला है? यहां से X, यहां से H और क्या निकल जाएगा? R, CH, Double Bond, CH2, Alkene बनेगा ठीक है? और साथ में क्या निकल जाएगा? HX यादर जाएगी बात? X- माइनस भी निकल सकते हैं अब भी अपन Mechanism देखेंगे, उसमें अपन देखें लिए Side Product क्या निकलने वाले, क्या बनने वाले हैं? ठीक है भई? तो यह है अपना Elimination Reaction अब इसकी Mechanism अपन देख लेते हैं Adding लगाईए Mechanism ठीक? अपने को इसको लिखना है R, CH, यह X लगा दिया यह लग दिया मैंने CH2 ठीक है? और इस बार इस Hydrogen को मैं नीचे न लिखकर का लिख रहा हूँ मैं उपर के तरह उसके पिछे भी Reason है, अभी बताता हूँ ठीक है? अब यहाँ पर क्या होगा? Strong Base अपनने ले रखा है तो वो कभी भी Hydrogen के या X के निकलने का Weight नहीं करेगा इसका मतलब यहाँ पर किसी तरह का कोई Carbocatine बनने वाला नहीं ठीक है? Carbocatine की Formation नहीं होगी X नहीं निकलेगा, उससे पहले ही क्या कर लेगा? Strong Base जो है वो Attack कर लेगा, तो हमारे क्या ले रहे हैं यहाँ पर Strong Base याने की क्या ले लिए अपने Strong Base मतलब B Negative H प्लस चाहिए हो उसको और इसको मैं क्या लिख सकता हूँ Nucleophile भी हो सकता है क्योंकि Negative Charge ये Nucleophile है ये Nucleophile आ भी रहा है और एक Nucleophile जा भी रहा है ठीक है? लेकिन Elimination हो रहा है इसलिए अपने इसको Elimination Reaction के अंदर डाल रहे है अगर ये X की Position को जाकर क्यान करता है तो ये Substitution Reaction हो जाती है ठीक है भी? अब ये H अपने उपर क्यों लिखा? ये X को Anti Position के पास में जाकर Attack करेगा इसलिए अपने क्या लिखा है? इसको Anti Position में तो X निचे की तरफ है तो उपर वाले H को ये Remove करेगा जब आप Example Solve करोगे तो ये आपके Anti Position बहुत काम आने वाली है ठीक है भी? अब अपने को क्या करना है? B- X के निकलने का Weight नहीं करेगा उससे पहले ही H को क्या करेगा? भाईया तो अपने Electron donate करके और मेरे पास आजओ क्योंकि मेरे पास पहले से क्या पढ़े हुए? Electron पढ़े हुए तो H क्या करेगा? यहां से अपने Electron इस Bone की तरफ Shift कर देगा अब जब Electron Bone की तरफ Shift कर देगा तो भाईया ये Carbon कहेगा कि मेरे पास तो Alkyl पहले से पढ़ा हुआ है, एक Hydrogen है, एक X- है, एक मेने Covalent Bone पहले से बना रखा है, तो यहां पर मेरे पास इतनी Valency तो है नहीं कि तेरे Electron की तेरे Electron को भी मैं Bone में Convert कर सकूँ तो भाईया एक Suggestion देता है कि तुम एक काम करो, यहां से जो Hetero Atom है, उसको वहां से Remove करो, और उसको अपने Electron लेकर रवाना कर दो ताकि आपके पास Valency हो जाएगी और मेरे Electron को भी आप क्या कर सकते हो, गेन कर सकते हो तो यहां से क्या किस को रवाना करेगा, यह X को X- की Form में रवाना करेगा यह सारी एक स्टेप में Reaction होने वाली है, यह ना, तो क्या होगा R CH यह जो बोन है, यह ब्रेक होने वाला है, अभी ब्रेक होगा यह ठीक है, यहां पर एक बोन पहले से है, एक बोन हाइडोजन बननने वाला है, उसका Electron जो डोनेट किया, उसका बोन इदर की तरफ शिफ्ट होगा, और यहां क्या है हमारा, CH2 है, यह ना, और यहां पर क्या है, यह H का बोन ब्रेक हो रहा है B- जाकर उसको अटेक कर रहा है तो यह B- यहना कि जो Strong Base है, वो जाकर अटेक कर रहा है, यह B- है यह अपने बोन को Create कर रहा है तो कुछ बोन बन रहा है, कुछ बोन ब्रेक हो रहा है तो इस तरीके की जो Intermediate State बनेगी, उसको बोलेंगे अपन Transition State Transition State ठीक है और जैसे यह Transition State बनेगी और उसके बाद में यह B- ब्रेक होना, Remove होना, बनना यह सारा एक साथ करिक्रम होगा और यहां से HB यह बाद निकलेगा X- यह बाद निकल जाएगा और अपने को Product क्या मिल जाएगा R, CH, Double Bond CH2 अच्छा, Product के अंदर Elkin Complete बन चुका है इसलिए इस Transition State के अंदर जो नया Double Bond बन रहा है उसके कारण से अब यह Elkin बनने जा रहा है इसलिए इसको Baby Elkin भी कहते है क्या कहते हैं अपन Baby Elkin ठीक है अगर हमारे को पूछ ले Baby Elkin कहां पर बन रहा है तो हम कहेंगे Transition State के अंदर इसकी Formation होती है Clear? उसके बाद में एक चीज और पूस सकते हैं यहां से कि यह जो Elimination है वो किस टाइप का Elimination है तो भाईया यहां से जो Attack हो रहा है वो X की पहले से जो Position है उसके Anti-Position में जाकर Attack हो रहा है इसलिए इसको Anti-Elimination भी कहते हैं कौन सा Elimination? Anti-Elimination ओके? Alpha, Beta है यह? Alpha, Beta Elimination है अगर इसकी Alpha Position पर है और Beta से Hydrogen निकला है तो Alpha, Beta Elimination है लेकिन Attack कौन से Position से होगा? तो Anti-Position से इसका Attack होने वाला है ठीक है भई? यह Reaction उतार लीजिए मैं इसकी कुछ Points उतरवा देता हूँ तो वो Points भी Number-wise आप लोग Not कर लीजिए ठीक है भई? यह Elkin बन रहा है मैं के वाल उपर-उपर से रप कर देता हूँ और मैं Points लिखना स्टार्ट करता हूँ यह Mechanism as it is लिखी हुई अभी तो First Point इस Reaction के लिए पहला Point लिखिए It is Single Step Reaction कौन से Step Reaction है? Single Step Reaction यह कौन से Step Reaction है? Single Step है और अच्छा इस Step के अंदर कहीं Carbocatine आपको नजरा रहा है क्या? तो हम कहेंगे No Carbocatine Form जब Carbocatine ही नहीं बन रहा है तो यहाँ पर किसी तरह का कोई Rearrangement होगा क्या? तो हम कहेंगे No Rearrangement Take Place जातरीजे की बार Second Point लिखिए अब यह जो Reaction है इस Reaction के अंदर Strong Base जब आ रहा है तब जाकर और X का Removal हो रहा है याने कि यह पूरी एक Single Step Reaction है और अगर अगर अपन इन दोनों को छोटी-छोटी Step में अगर Classified किया तो उस Condition में यह जो पहली वाली Step है यह Slow Step होगी और यही RDS होगी याने कि Rate Determining Step होगी और जो Rate Determining Step होगी उस Rate Determining Step के अंदर Base की Concentration और हमारे Reagent की Concentration दोनों पर ही यह Depend करेगी क्योंकि Base आएगा Strong Base जाकर Attack कर रहा है तब ही जाकर Transition State बनेगी और Transition State बनने किसकी वाली है तो Elkene की बनने वाली है ठीक है इस लिए इस Reaction को अपन क्या कहते हैं Bi-Molecular क्योंकि इस Reaction की जो Rate है वो Rate Determining Step के अंदर Rx चितनी Concentration में Participate करता है उतना Base भी अपनी Importance रखता है दोनों की Concentration है इस लिए इस Reaction का जो Order निकल के आएगा वो के निकल के आएगा 2 इसलिए अपन इसको क्या के दिया Bi-Molecular Reaction याद जाएगी बात Third Point लिखे इस Reaction के लिए हमारे को Strong Base की Requirement रहेगी कौन से Base की Strong Base अब Strong Base कौन कौन से आपको नजर आने वाले है तो एक तो आपको Alcoholic के ओश तो दिखे गई दिखेगा एक आपको Alcoholic N.A.O.S. नजर आए गई आएगा ठीक है ये दोनों गर आपको नजर आगए N.A.N.S.2 और N.S.3 एक आपको नजर आएगा Sodium Tertiary Butoxide Sodium Tertiary Butoxide अगर ये N.A. नहीं लगा हो तो एक क्या कौन सा हो गया तो मेत, मेत, एत, प्रोब, ब्यूट है और Tertiary Butane और O.H. लगा है तो Tertiary Butanol H को हटा के N.A. लगा दिया तो इसका नाम क्या हो गया Sodium Tertiary Butoxide ठीक है और कौन-कौन से है ये एक Special Reagent है ये इस Special Reagent क्यों है क्योंकि ये किसी Reaction के अंदर आप Examples होगरा देखना बुक के अंदर तो किसी Examples के अंदर ये Sad Jeff को Major नहीं बनने देता है क्योंकि ये बहुत ज़दा Steric है और Steric का Attack जो है वो Carbon की Anti-Position पर ही होगा हमेशा तो Steric के कारण से Steric Hindrance वगरा ये थोड़ा सा Higher Classes के अंदर ये Higher अपन कहें कि Neat, J, Mainz वगरा की तैयरी में अपने ये काम आता है ठीक है भई, आपके Board के According इतना Difficult नहीं पूछेंगे आप लोगों को फिर भी आप लोग Examples सर्च करना ढूंड लगे ठीक है भई, एक आपको मिलता है Alcoxide RO RO मतलब CS3 लगा दो C2H5O लगा दो Methoxide, Ethoxide ये सारे इसमें आ जाएंगे तो RO negative भी अगर लिखा हो तो वो भी आपको किसमें आएगा Strong Base की केटिगरी में आने वल आए ठीक है, तीन पॉइंट के बाद में आप Pause करके उतार ले ना इसको तीन पॉइंट के बाद में 4th पॉइंट लिखे 4th कोंट लिखे Transition State इसके अंदर जो Transition State है, वो क्या है? हमारी Baby Alkin और Baby Alkin जितना ज़दा Stable होगा इस Reaction की Rate उतनी ही जदा होगी तो Rate of E2 उतनी ही जदा होगी ठीक है, इसकी Stability के ओपर Depend करेगा और Baby Alkin याने के Alkin कब जदा Stable होगा यह अपन पहले से डिसकस कर चुगे है कि More Substituted अगर हमारे को नजर आ जाए या हम कहें कि More Crowded Alkin अगर वो है तो वो Stable होगी More Substituted वाली Alkin हम ऐसा क्या होगी Alkin Stable होने वाली है है ना, तो इस Reaction के लिए भी अगर अपन का है तो इस Reaction की Stability 3 डिगरी की सबसे जदा उसके बाद में 2 डिगरी, उसके बाद में 1 डिगरी तो E1 की भी यही थी, E2 की भी यही थी वाई, Sn1 और Sn2 में यह different हो सकता है लेकिन यहां पर तो हमारे Alkin बन रही है वाई तो Alkin की Stability जदा होगी तो हो गसी बात है, E2 मेकेनिजम भी जदा होगी इसका मतलब, E2 की Stability याना की Reaction करने की Rate E2 में 3 डिगरी is greater than 2 डिगरी 2 डिगरी is greater than 1 डिगरी ऐसा का ऐसा हमारे को किसम नजराया था? E1 के अंदर और Same यही अपने को किसम नजराया था? Sn1 के अंदर याना कि E1, E2 और Sn1 में हमारे को Same category मिलने वाली है और Sn2 की अगर अपन बात करें तो Sn2 में हमारे को 1 डिगरी 2 डिगरी और 3 डिगरी इस तरीके का हमारे को pattern मिलने वाला है तो वो depend करेगा conditions के उपर आप लोगों ने इसकी mechanism भी पड़ी है ठीक है next point फिफ लिखे anti-elimination anti-elimination यहने कि यहाँ पर जो elimination होगा वो कैसा होगा anti-position से होगा clear 6th point लिखे हमारे को जो solvent use में लेना है वो solvent कैसा होना चाहिए polar aprotic कौन सा होना चाहिए polar aprotic polar मतलब उसके अंदर polarity होगी तब ही तो जाकर वो x- के bond को तोड़ पाएगा यहाँ पर x को निकालना x- की bond पर तो इस bond को तोड़ने के लिए polarity generate करनी पड़ेगी और polarity के लिए अपने solvent ले रखा है और साथ में कौन सा लेना है aprotic याने कि उसके पास किसी तरह कोई hydrogen नहीं होना चाहिए अगर उसके पास proton पहले से है तो base उस proton के साथ जाकर पहले reaction कर लेगा नहीं कि यहाँ पर जाकर h के साथ reaction करें ठीक है तो base reaction नहीं कर पाए reaction के लिए free रहे अपने solvent के साथ जाकर reaction ना कर ले तो base को free रखने के लिए हमने क्या कर दिया aprotic ले दिया so base is free to attack attack करने के लिए free रहे ठीक है अगर आपने polar protic ले लिया तो base उस protic के पास जाकर अपनी reaction कर लेगा और वो free नहीं रहेगा अपनी reaction करवाने के लिए clear 7th point लिखे living group तो living group की ability जितनी ज़्यदा होगी जितनी जल्दी वो निकलेगा rate of reaction उतनी ही ज़्यदा होगी rate of e2 ज़्यदा clear भई तो यह elimination reaction की bimolecular reaction mechanism और उसके कुछ important points इसके examples लिखना करना अगर explain में अगर आपको दिक्कत आए किसी examples के अंदर तो वो discuss करना आप लोग इसके examples को solve करना अपन अगली reaction स्टार्ट करें reaction with metal chemical properties of hello alcan का last topic अपने पास है reaction with metals वो भी most important अपना topic है अलग-अलग metals के साथ में alkyl halide की अलग-अलग तरह की reaction होती है heading लगाएंगे reaction with metal ठीक है first reaction लिखेंगे with sodium 11th class में पढ़ी हुई reaction है simple सी mechanism है rx के दो molecule दो sodium के साथ reaction करेंगे in the presence of dry ether और क्या बना देने वाले है आर आर यानि के alkane की formation होगी और nax निकल जाएगा यह क्या बना दिया अपने alkane और आपको अगर याद आ रहा हो तो इस reaction का नाम क्या है woods reaction याद आया कुछ तो यह woods reaction ठीक है यह reaction ascent of chain में भी काम में आती है यह अपने लिए नई चीचे ascent of chain यानि कि कम carbon को ज़्यादा carbon में convert कर ले के लिए number of carbon को increase करने के लिए यह reaction बहुत काम आती intermediate reactions में ठीक है अगर यह reaction लिखिए इसके examples वगरा बताने की requirement आप लोग चाहो तो लिख भी सकते हो R की ज़िए के CS3 लगा दो X की ज़िए के CL लगा दो और 2 sodium के साथ reaction करवा दीजिए तो क्या बन जाएगा CS3 CS3 और साथ में क्या निकल जाएगा twice NaCl ठीक है बई यह examples वगरा आप लोग solve करना ठीक है अगली reaction लिखिए reaction with jink reaction with jink jink के साथ reaction कराएगे तो jink के साथ भी same type की reaction होने वाली है same product मिलने वाला है लेकिन यहाँ पर इस reaction का नाम होगा frank land reaction क्या नाम लिखेंगे frankland reaction यह important है ठीक है भई नाम में थोड़ा सा difference है भई same rx jink xr के साथ rx उसको मैंने उल्टा लिख दिया ताकि अपना z and x2 निकाल सेके हैं अपन jink की valency 2 है तो z and x2 बन जाएगा r और क्या बन जाएगा z and x2 ठीक है अगले reaction लिखेंगे reaction with magnesium mg most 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 important reaction with mg ठीक है और यहाँ से जो हमारे को एक special type का product मिलने वाला है उस product का नाम है grignard reagent कौन सा reagent grignard reagent इसके लिए इस grignard नाम के scientist को nobel prize भी मिला हुआ है ठीक है और एक special type की reaction हम यह देखने वाले है mechanism भी अपन देखेंगे mechanism भी समझेंगे वहाँ से special type की questions भी अपने को solve करने हैं तो कुछ examples तो मैं आप से discuss करूँगा कुछ आपको book में मिल जाएंगे ठीक है यहाँ पर क्या होगा alkyl halide होगा magnesium होगा और dry ether होगा यहाँ तक की कहानी तो सब same चलती होए आ रही है अब थोड़ा सा difference क्या होगा कि यह rx का जो bond है इस bond में घे पाएगा और घे पाकर magnesium बीच में चला जाएगा तो यह बना देगा rmgx इसका नाम है alkyl magnesium halide और वो halide कौन सा लेते हो उसके उपर depend करेगा जैसे मैंने यहाँ पर cs3 ले लिया x में cl ले लो bromine ले लो br ले लिया magnesium के साथ reaction होगी dry ether की presence में तो क्या बन जाएगा cs3 mg br नाम क्या हो जाएगा methyl magnesium bromide methyl magnesium bromide ठीक है reaction उतारो mechanism डिसकस करते इस reaction की mechanism भी important होगी है त्योंकि mechanism से आप लोगों के कुछ questions हो सकता है इस साल सोल होगे हो सकता है jae means में आप लोगों के काम आ जाएगे तो इसकी mechanism भी आप लोग समझ दीजें ठीक है देखे क्या mechanism है mechanism इस reaction में सब से पहले हमारे वैसाब magnesium एक electron को donate करेंगे एक electron को remove करेंगे magnesium के पास क्या electronic configuration है 2A2 एक electron इसने donate किया तो क्या charge आया plus और इसके valence shell में अभी एक electron और बाकी चल रहा ठीक है बहुत सारे बच्चों के mind में आएगा कि magnesium एक electron ही क्यों निकाल रहा है stable होने के लिए तो दो चाहिए तो भाईया पहले reaction होती है फिर उसके mechanism बनती है तो जो reaction हुई है उसके according अपन magnesium की और valence को check करें या उसके mechanism को check करें तो magnesium एक ही electron को remove कर रहा है इसलिए अपन यहां पर भी क्या कर रहे है एक electron इसका बाहर निकाल रहे है clear अब ये जो electron है वो हमारे rx के पास जाएगा और उसकी bond की breaking करवाएगा ये electron आगया और electron के आते से अपना जो x है वो कहेगा भईया मैं मेरा electron लेकर जा रहा हूं अगर ये अपना electron लेकर जाएगा तो r के उपर क्या चार जाएगा positive भई x तो निकल गया है हमारा बाहर minus की form में और r अपने x अपने ही electron को लेकर जा रहा है तो क्या आएगा negative r के उपर अपना electron अगया वो तो है ये लेकिन electron sharing का तो चला गया तो positive charge आगया तो उस condition में ये electron इसकी help करेगा और उस पर positive charge नहीं आने देगा और क्या रहेगा इसके पास बेठे रहे तो negative charge भी नहीं आया positive charge था उसको इसने खतम कर दिया ठीक है भई तो उस condition में r के उपर क्या आज गया radical तो ये बन गया anion ये होगे radical अब next step के अंदर क्या होगा ये radical magnesium के पास जो radical है उसके साथ और ये जो x minus निकला वो magnesium के उपर जो positive charge है उसके साथ क्या करेगा bond बनाएगा क्या bond बनाएगा r mg तो बन गया radical radical और mg x mg और x ये दोनों क्या बना लेंगे ionic bond तो इस bond के अंदर कौन से character होगे तो अपन बोलेंगे ionic character होगे और ये metal है ये non metal है तो ionic character और इसके अंदर कौन से character रहेंगे तो radical radical के बीचे में बन रहा है तो वो अपने को नज़रा रहा है ठीक है, covalent character लेकिन साथ ये साथ यहाँ पर ये metal भी है, non-metal भी है तो हमारे को ionic characters भी नजर आने वाले हैं याने कि इसके अंदर 50% covalent character और 50% कौन से character? ionic character clear? अब ये जो reaction है ये reaction reversible reaction होती है किसी reaction होती है? reversible अगर ये reversible reaction है तो फिर से वापस से ओकी होई घंडी चलने लग जाएगी वापस से reversible reaction, backward reaction चलने लग जाएगी अब इसको यहाँ पर stable करने के लिए हमारे को जुरूत पड़ेगी dry ether अब ये जो dry ether है वो dry ether ये dry ether है oxygen के पास एक lone pair है वो अपने lone pair इस magnesium के साथ coordinate bone बना कर इसको क्या करेगा? stable करेगा क्या कर दिया? इसको stable कर दिया और इसके यहाँ पर stabilize होने के कारण से ये जो backward reaction है वो backward reaction थोड़ी सी क्या हो जाएगी? slow हो जाएगी तो backward reaction होगी तो सही लेकिन backward reaction slow down backward reaction कैसे हो जाएगी? slow हो जाएगी clear बात है ये mechanism write down कीजिए और इसके क्या use है? बाकि normal reaction जैसे अपने होगी वेसिकी वेसि चलती रहेगी इसका क्या use है? उसको अपन एक reaction से समझते हैं वो मैं निकलवा देता हूँ ठीक है? इसको यहाँ तक note करो for example अगर हमारे को ये कोई reagent दिया ना benzene दे दिया और उसके उपर लगा दिया CH2 और ये लगा दिया मैंने BR अब इसकी reaction दिया आपको magnesium dry ether की presence में आपको reaction करवाने है तो आप जब reaction करवाओगे तो simple सा जहाँ पर भी R और X के बीच में bond है उन दोने के बीच में magnesium को लगा दोगे और reaction क्या कर लोगे? complete लेकिन साथ ये साथ यहाँ पर और भी बहुत सारे product मलने वाले हैं और वो कौन-कौन से बनने वाले हैं तो भीया देखिए ये bromine टूटेगा CH2 के ओपर free radical आने वाला है R के ओपर free radical था तो ये लगा दिया अपने CH2 के ओपर free radical as it is अब जब कभी भी CH2 के ओपर free radical है और नीचे अगर benzine ring है तो क्या होने वाला है? resonating structures बनेगी और resonating structures बनेगी तो क्या होगा? ये free radical तूटेगा यहाँ पर ये free radical यहाँ पर इन दोनों के बीच में बोन बन जाएगा तो क्या बन जाएगी? अगली step यहाँ पर तो आगया free radical ये बन गया CH2 और ये और ये फिर अगली step में क्या होगा? इन दोनों के बीच में बोन बन बनेगा तो अगली step में क्या होगा? ये CH2 ये free radical और ये बना दिया में बोन यहाँ पर और यहाँ पर ये चार अपने बोन बन बनेगी तो नजर आएगी रही है उसके बाद से वापस इस CH2 के ऊपर चला जाएगा अगर CH2 के ऊपर free radical है तो उस condition में ये product मिलने वाला है ये structure और ये structure दोनों identical है बहुई electron इधर लगाओ ये electron इधर लगाओ identical structure है इसका मालब इन दोनों का जो product बनेगा वो तो similar बनने वाला है और यहाँ पर जो product बनेगा वो अलग बनने वाला है तो देखो जहाँ पर free radical होगा वहाँ पर magnesium का attack होगा इसको मैं आगे बढ़ाता हूँ तो जहाँ पर magnesium का attack होगा यहाँ होगा तो यह लिखा पर ने CH2 और लगा दिया मैंने magnesium और BR ठीक है वई यह double bond यह double clear अब देखो इस carbon की valency यहाँ पर कितनी है 1, 2, 3 इसका मलते यहाँ पर एक hydrogen और भी present है और इस hydrogen के अंदर अगर homolytic cleavage हो तो उस condition में यहाँ पर free radical होगा और यहाँ पर free radical के कारण से यहाँ पर भी homolytic cleavage होगा तो यह bond भी हटेगा आप लोग इसको अलग से step में उतार ले ना भले है ना अलग से एक और state बना ले ना एक और step बनाओ ठीक है अब क्या होगा यहाँ पर यह CH2 यह free radical यहाँ और यह bond टूटा तो यहाँ पर free radical यह वाला पहले से यह बनाया मैंने MGBR तो इन दोनों के बीचे बॉन बनेगा तो यह bond यह bond यह bond अब यह hydrogen है यह अपने free radical को लेके बेठा हुआ पहले से इन दोनों ने बॉन बनाया इसका तो free radical में मिटा ही देता हूँ इस hydrogen का free radical और यह CS2 आपस में bond बनायेंगे तो क्या बन जाएगा फिर से अगली step में यह benzine यह MGBR और यह बना दिया CS3 तो बताओ यह तो अपने सोचा भी नहीं था फिर भी यह compound बनाऊगा ठीक है तो यह हो गया first यह हो गया second यह और यह यहाँ पर free radical से बनाएगा वो भी same बनेगा और इसके free radical से जो product निकल के आएगा वो के निकल के आएगा हमारा फिर से वापस MGBR लगेगा फिर यहाँ मैंने MGBR लगा दिया यहाँ पर यह hydrogen यह double bond CS2 यह double bond यह double bond इसका homolytic cleavage होगा तो इसका free radical इसके पास इसका free radical इसके पास फिर इसके free radical के करण़ से यहाँ पर cleavage होगा तो यह free radical यहाँ पर free radical फिर यहाँ पर free radical cleavage होगा तो यह free radical इन दोनों के बीचे bond मनेगा तो यह और यह hydrogen जाकर CS2 के साथ जाकर attach होगा तो यह लगा दिया आपने CS3 तो product number कौन सा हो गई यह third यादर जाएगी बात तो एक product नहीं बन रहा है कितने product बन रहे हैं 1, 2 और 3 यह अपने को कैसे पता चला यह हमारे को mechanism लिखने से पता चला यादर जाएगी बात अब एक question आप लोगों के लिए mechanism अगर अपने को ध्यान रहेगी तो reaction भी अपन करवा सकते हैं ठीक है? एक reaction और लिखो एक question दिया जिसे हमारे को यहाँ लगा दिया अपने BR यहाँ लगा दिया अपने BR और यह ठीक है? रीक्शन दे दी magnesium dry ether अब इस condition में हमारे क्या करना है? product बनाने है अब product बनाने के लिए बताओ जहाँ से BR निकलेगा आप इसको pose करके solve करना आ रहा है हम से मैं इसके answer बता देता हूँ ठीक है? आप जहाँ से BR निकलेगा वहाँ पर क्या लगेगा? free radical free radical फिर अगली बार में क्या करेगा? magnesium जाकर attack करने वाला है फिर BR जुडने वाला है तो आप product क्या बनाओगे? अगर आपने बना लिया हो I think तो mg BR mg BR जिन जिन ने ये product बनाया वो उनका ये product क्या हो गया? गलत क्यों हुआ? तो देखो ये free radical है इन दोनों में से कोई एक bond अगर अपना होमोलाइटिक क्लीवेज कर ले तो ये क्या बन गया? free radical और उस condition में इन दोनों free radical के बीचे bond मनेगा तो ये और इन दोनों के बीचे bond मनेगा तो ये क्या बन गया? बेंजीन बन गई जो केसी structure है और aromatic अपने आप में most stable structure होती है उसको आगे किसी के साथ reaction करने की ज़रूरत नहीं यादर जाए की बात तो हमारा product क्या होगा बेंजीन ऐसे हमारे को confuse करके create करवाएंगे clear अगली reaction लिखो reaction with lithium last reaction है reaction with lithium reaction with lithium lithium के साथ हमारी simple reaction है rx plus li dry ether इसकी presence में reaction होगी और क्या बनेगा rli plus lix बार निकल जाएगा ठीक है अब यहाँ से आगे अपने जो reaction चलने वाली है rli तक तो simple reaction है लेकिन इस rli की फिर से जब अपन reaction करवाएंगे CUI तो हमारे को एक प्रोडेक्ट मिलेगा जिसका नाम है देटाइल